जो अपना नहीं उस पर हक क्या जताना, और जो तकलीफ ना समझे उसे दर्द क्या बताना।
अस्सलाम वालेकुम everyone, I hope everyone is doing good. सब ठीक ठाक होंगे, मज़े में होंगे, भले चंगे होंगे, अपनी अपनी लाइफ एंजॉय कर रहे होंगे। Welcome back to another vlog by Anaya Umair. Vlog की शुरुआत करते हैं सुबह ब्रेकफास्ट से। कल रात से ही ना मेरा कुछ दिल कर रहा था खागीना या फिर इस तरह से जो टमाटर प्याज वाला अंडा होता है ये बना के खाने का। तो सुबह मैंने नाश्ते में यही किया, उठ के अपने लिए मैंने ये खागीना बनाया, टमाटर प्याज का अंडा जिसको भी कहते हैं। इसमें कुछ लोग जो है आलू डाल के बनाते हैं। मैंने क्या किया, सिर्फ अनियन लिया, उसको हल्का सा ऑयल में सौते किया, साथ में दो तीन टमाटर चॉप करके डाल दिए, एक मीडियम साइज़ का अनियन लिया अनियन लिया था। अगर आपको ऑमलेट में और खागीना में प्याज ज़्यादा पसंद है तो you can always go for more. Onion को ऐसे ही मैंने हल्का सा ना ट्रांसलूसेंट सा कर लिया था कि थोड़ा सा जो है वो सॉफ्ट हो जाए और उसका कलर हल्का सा स्लाइटली चेंज की तरफ आ जाए। साथ में मैंने फिर उसके बाद टमाटर ऐड कर दिए, इसमें चॉप किए हुए दो से तीन और आ, काली मिर्चें, रेड पेपर जो पाउडर होता है वो, कुटी हुई लाल मिर्चें और नमक ये डाल के मैंने अगेन जो है टमाटरों को इतना पकाना है आपने कि टमाटर प्रॉपरली गल जाए और मैश होने की तरफ हल्के हल्के आ जाए। साथ में मैंने यहाँ पर अरज़ान के लिए आज अरज़ान की पसंद का जो है चीनी का पराठा बना दिया। उमैर के लिए मैं अचारी पराठा प्रिपेयर करी थी जो कि आजकल काफ़ी जगह वायरल हुआ था। एक वीडियो देखी थी मैंने रिसेंटली I think TikTok TikTok पे, तो वहाँ से देख के मैं उसको कॉपी करके वो पराठा बना रही थी। अनाया के लिए मैंने क्रॉसॉन विद जो है नुटेला रेडी किया था। तो आज सबको सबकी पसंद का नाश्ता दिया था। तो मैं यहाँ पे नाश्ता प्रिपेयर करती हूँ, साथ साथ आपसे जो है आज के टॉपिक पे भी बात करूँगी। आज का जो टॉपिक है वो सिंपली ये है कि husband wife का जो रिलेशनशिप है समटाइम्स बहुत स्ट्रॉन्ग, जितना ये रिलेशनशिप स्ट्रॉन्ग है एट टाइम्स उतना ही नाजुक है। आ, कहने का मकसद ये है कि एक छोटी सी गलतफहमी, एक छोटी सी मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से इस रिलेशनशिप में गिरा पड़ सकती है, इस रिलेशनशिप में दरारें पड़ सकती हैं किसी भी मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से, किसी भी थर्ड पर्सन की वजह से, या कोई चीज़ आप जिसको परसीव जैसे कर रहे हैं वो वैसे ना हो। और वो कहते हैं ना कि दिल में एक दफ़ा गिरा पड़ जाए तो वो सारी उम्र वो गिरा नहीं खुल सकती। मैंने बहुत सारे ऐसे कपल्स देखे हैं, ऐसे लोग देखे हैं, जो हस्बैंड्स देखे हैं स्पेसिफ़िकली, जो कि बात बात पे अपनी बीवियों को ज़लील करते हैं कि खाना टाइम पे क्यों नहीं बना, खाने में नमक तेज़ क्यों हो गया, लाइक छोटी छोटी सी बातें, मेरे जूते पॉलिश करके क्यों नहीं रखे, मेरे कपड़े टाइम पे क्यों प्रेस नहीं है, बच्चे तुम्हारी वजह से ख़राब ख़राब हो रहे हैं, तुम बच्चों को टाइम नहीं देती, खाने में ये खाने में वो, मतलब इस तरह की मैंने बहुत सारे लोग देखे जो कोई भी छोटी सी बात पकड़ लेते हैं और फिर अपनी बीवी को उस, उस पर इतना टॉन्ट करते हैं, उस पर इतना जो है वो ज़लील करते हैं कि मतलब वो बेचारी एम्बेरस होकर रह जाती है लोगों के सामने, महफ़िल में कहीं या घर में इवन बच्चों के सामने भी अगर हस्बैंड का ऐसा जो है अपनी वाइफ के साथ ऐसा ट्रीटमेंट होगा तो वो अपनी नेक्स्ट जनरेशन को, अपने बच्चों को क्या सबक दे रहा है कि कल को वो जब उनकी शादी हो तो वो कैसे अपनी जो है पार्टनर को ट्रीट करें। ये बात बिल्कुल ठीक है कि औरत को हमेशा compromise करने का कहा जाता है और ख़ामोशी इख्तियार करने का कहा जाता है अपना घर बसाने के लिए। औरत से ज़्यादा सेक्रीफाइसेस की जो है वो उम्मीद रखी जाती है और हमेशा डिमांड की जाती है कि औरत ही सेक्रीफाइस करे, क्योंकि जो हमारा पाकिस्तानी माशरा है ना वो इसी तरह का है। हमारी सोसाइटी कुछ नॉर्म्स इस तरह की बन चुकी हैं कि हमेशा औरत को compromise का कहा जाता है। साथ साथ मैं आपको यहाँ पे ये पराठे की भी रेसिपी बता दूँ। मैंने सिर्फ सिंपल आटा लेके उसका पेड़ा बनाया, पेड़ा बेल के हल्का सा उस पर जो है मैंने नीचे ऑयल लगाया है। ऑयल लगाने के ऑयल या घी जो भी आपने यूज़ करना है वो लगा लें। उसके बाद थोड़ा सा अचारी मसाला हाफ़ टेबल स्पून लिया है और साथ में मैंने यहाँ पे लिया था चॉप हुआ हरा धनिया, हरी मिर्चें, उसके अलावा अनियन बिल्कुल थोड़ी सी हाफ़ टी स्पून के करीब चॉप हुई हुई कुटी हुई लाल मिर्च, इन तमाम चीज़ों को मिक्स किया है। और पहले मैंने अचारी मसाला लगाया, पराठे पे ऑयल लगाया है, घी लगाया है, जो भी आपने यूज़ करना है। अचारी मसाला लगाएं, उसके बाद ये तमाम मसाले जो मिक्स किए थे वो लगाएं और इस तरह से आपने इसको पराठे के जो है ना लंबी लंबी स्ट्रिप्स काट ली और लेनी है। पहले एक को रोल करना है, फिर उसके ऊपर दूसरी को, फिर तीसरी को, इस तरह से आपने रोल करके इसको जो है ना आ, आ, एक पेड़ा सा बना लेना और फिर इसको नॉर्मल जैसे पराठा बनाते हैं वैसे बना लेना है। ठीक है, मेरा मानना ये है कि औरत को समटाइम्स खामोशी इख्तियार करनी चाहिए, आ, आपको अपना रिलेशनशिप को टाइम देना चाहिए, चलने देना चाहिए। बट आप एट the same time देखें कि आदमी भी आपके लिए घर से जब निकल रहा है, वो सुबह निकलता है, ऑफिस में जॉब कर रहा है, तो बॉस के साथ फ्रस्ट्रेशन, मतलब मतलब जो भी जॉब वो कर रहा है वो भी फ्रस्ट्रेटेड हो जाता है समटाइम ऑफिस के माहौल की वजह से। अगर बाहर कोई और काम कर रहा है, फील्ड वर्क कर रहा है, तो हज़ारों मुश्किलात उसे दिन भर में आती हैं। बट मेरा मानना ये कि husband wife के रिलेशनशिप में एक दूसरे का एहसास, प्यार, मोहब्बत और एक दूसरे का ख्याल होना बहुत ज़रूरी है। लेकिन इस सब के बावजूद अगर किसी भी वजह से, किसी भी रीज़न की वजह से आपका हस्बैंड आप पे हाथ उठाता है, उसको आपने बिल्कुल टॉलरेट नहीं करना, क्योंकि एक दफ़ा आपके शौहर का हाथ आप पे उठ उठ गया तो उसका हाथ खुल जाएगा और वो आपको फ़िज़िकली अब्यूज़ करने का कोई भी मौका नहीं जाने जाएगा देगा। और मैं ये वीडियो आज इसलिए बना रही हूँ कि मैं लिटरली I was shocked. दो तीन दिन पहले मेरी एक मेड से मुलाकात हुई, मैंने उसका फेस देखा, लिटरली उसका पूरा I can't you can't even imagine कि उसके पूरे मुंह पे नील ही नील पड़े हुए थे और वो इतना फिर भी अपने हस्बैंड को प्रोटेक्ट कर रही थी। सीरियसली इतनी फ़िज़िकल अब्यूज़। यहाँ पे मैं parents को भी एक चीज़ कह, कह, कहना चाहूँगी कि जब आप अपनी बेटियों की शादी कर देते हो, आप अपनी बेटियों से बरी ज़िम्मा क्यों हो जाते हैं?
क्या बेटियाँ शादी के बाद आपकी नहीं रहती? क्या वो आपकी औलाद नहीं रहती शादी के बाद? तो मैं सब पेरेंट्स को यही कहूँगी कि शादियों के बाद भी बेटियों का ख़्याल रखें, बेटियों की नो how रखें। आ, वो कैसे माहौल, कैसे इन्वायरमेंट में रह रही हैं, उनको उसका हस्बैंड उसके साथ कैसे रह रहा है, इस चीज़ का ज़रूर ख्याल रखें कि शादी हो गई तो बेटी से आपका रिलेशनशिप ख़त्म नहीं हो गया। और हमारे मज़हब इस्लाम इतना खूबसूरत मज़हब है जिसने इसमें बीवी को जितनी इज़्ज़त एहतराम मियाँ बीवी के रिश्ते में एक दूसरे के लिए दिया है, कोई मेरे ख़्याल से दुनिया का मज़हब नहीं देता। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जहाँ से अपना ग्लास का पानी पी के रखती थी, वहीं से हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुँह लगा के अपने लब लगा के वो पानी पीते थे। तो आप इस इतने खूबसूरत रिलेशनशिप को कैसे फ़िज़िकल अब्यूज़ कर सकते हैं? औरत पे हाथ उठाने का हुक्म हमारा मज़हब नहीं देता। अगर औरत कोई गलती कर रही है, अगर औरत बदकिरदार है, तब भी उस पर हाथ उठाने का हुक्म है और ऐसी जगह उसको ज़रब नहीं दे सकते आप कि वो निशान छोड़ जाए या उसके फेस पे मारने का तब भी हुक्म नहीं है। सो, मैं उस दिन बड़ा मेरा दिल दुखा उस बंदी को देख के। और मैं आपको बताऊँ, ये सिर्फ एक एग्जांपल मैं आपको एक चले एक मेड है, पढ़े लिखे लोग नहीं है, मैंने बहुत सारे पढ़े लिखे लोगों को पढ़ी लिखी फैमिलीज़ में इस तरह से फ़िज़िकल अब्यूज़ होते देखा है कि उसको सोच के भी जो है ना रूह तक कांप जाती है। What I feel like कि पाकिस्तानी मर्द जब शादी करता है पाकिस्तानी माशरे में, जो कि हमारी सोसाइटी है, इसमें वो मुझे लगता है कि शौहर बीवी नहीं नौकरानी लेके, वो एक औरत जिसको वो शादी करके बीवी के नाम पे लेके आया है, उसको उसका भी ख्याल करना है, शौहर का भी ख्याल करना है, उसने जो है शौहर के माँ बाप का भी ख्याल करना है, शौहर के बहन भाइयों का भी ख्याल करना है, नन देवर जेठ जेठानी जो भी रिश्ते उससे रिलेटेड उस घर में रहते हैं, उसने हर बंदे का ख्याल करना है। उस पूरे ख़ानदान का जो है ना काम एक इस उस बेचारी जो नई नई नवेती दुल्हन होती है, जो कितने सारे अपने ख्वाब सजा के लेके उस घर में आती है, उसके ज़ुम्मे लग जाते हैं वो सारे काम। मुझे सिर्फ आप एक बात का आंसर करें कि आपकी ज़िम्मेदारी, आपके माँ बाप की ज़िम्मेदारी, आपके बहन भाइयों की ज़िम्मेदारी आप पे है या आपकी बीवी पे? हमारे मज़हब ने ऐसी कोई भी जो है वो रिस्ट्रिक्शन नहीं लगाई कि जो आप बीवी जिसको लेके आ रहे हैं बना के, वो आपके माँ बाप का भी ख्याल करे, वो आपके बहन भाइयों का भी ख्याल करे। इवन हमारे मज़हब में ये भी है कि अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं तो अपनी वाइफ़ को एक प्रॉपर काम वाली, उसके लिए प्रॉपर कंफर्टेबल इन्वायरमेंट, वो अगर काम करना चाह रही है घर का अपनी खुश खुशी से, अपने दिल से, तो ठीक है। Otherwise if you can afford, उसको आपको मेड रख के देनी है, काम वाली रख के देनी है। वो आपके बच्चों के लिए तो काम कर सकती है, इवन आप एज अ हस्बैंड उसको अपने काम भी रिस्ट्रिक्शन नहीं है बीवी को आ, कि हस्बैंड अपने काम अपनी बीवी से करा सके। ये हमारा मज़हब कह रहा है, ये मैं नहीं कह रही। आप ऑथेंटिकली इस्लामिक किताबें उठा के देखें, कुरान पढ़ के देखें, तो आपको इन तमाम चीज़ों का आइडिया हो जाएगा कि एज अ वाइफ बीवी को कितनी रिस्पेक्ट मिली है हमारे माशरे में। तो मैं यही कहना चाहूँगी कि आते ही एक नई लड़की जब शादी होकर नए एनवायरनमेंट में आती है, उसको वहाँ सेटल होने का, एडजस्ट होने का मौका दें कि उस पर आते ही इतनी आप ज़िम्मेदारियाँ डाल दें और वो कहें कि मैं किस जंजालपुरे में आ गई हूँ, इससे बेहतर तो मैं शादी ना ही करती। And same goes for sometimes आदमियों के साथ भी ऐसी ऐसी चीज़ें होती हैं हमारी इस सोसाइटी में, मैंने वो भी विटनेस की हैं, कभी वो भी शेयर करूँगी आपसे।
हाँ, तो खैर यहाँ बातों बातों में जो है मैं छत पे जाके वॉक भी कर, फ्रेशन अप होके कपड़े भी चेंज करके एक कप चाय का जो है शाम को बना के वो छत पे जाके पी के आ चुकी हूँ। अब इस वीडियो को लेके ये मत रिलेट करना शुरू हो जाएगा ये सब कुछ मेरे साथ हो रहा है तो मैंने ये वीडियो बना दी है। मैंने एक चीज़ विटनेस की पिछले दिनों में और मैं उस पर बात करना चाह रही थी। लिटरली मैं I was in shock after watching that lady और इस तरह की बहुत सारी चीज़ें विटनेस की हैं मैंने अपने इर्द गिर्द इन्वायरमेंट में। I can not take name, नाम नहीं ले सकती, बट I can see और I can feel और मैंने देखी है तो मुझे इस पर बात करने का ये चैनल है मेरा, तो इस पर मैं ओपनली हर चीज़ पे बात कर सकती हूँ। तो बात करने का मकसद यही था कि हर बंदे को कोई ना कोई पॉजिटिव चीज़ मेरे चैनल से सीखने को मिले। तो पॉजिटिव चीज़ यही है कि आपका मियाँ बीवी का रिलेशनशिप बहुत खूबसूरत है, इसको स्पॉइल मत करें, किसी तीसरे की कोई गुंजाइश नहीं होती हस्बैंड वाइफ के रिलेशन में, किसी की वजह से स्पॉइल ना करें। और जहाँ पे आपको लगे कि आपका रिलेशनशिप एक्सट्रीम लेवल पे जाके ख़राब हो रहा है और फिज़िकल अब्यूज़ तक बात पहुँच जाए, उस वक्त आपको एक्शन ले लेना चाहिए। अदरवाइज़ एक दफ़ा हाथ उठ गया तो आपको छोटी छोटी बात पे लिटरली बार बार फिज़िकली अब्यूज़ करेगा आपका हस्बैंड। तो ऐसा मौका ही ना आने दें और जिसको आप लेके आए हैं उसको प्यार मोहब्बत इज़्ज़त एहतराम दें, वो कैसे आपकी नहीं बनेगी। मैं मान ही नहीं सकती कि कोई लड़की जिसको आप हर तरह से प्रोटेक्ट कर रहे हैं, उसकी इज़्ज़त, उसको इज़्ज़त दे रहे हैं, प्यार दे रहे हैं, मोहब्बत दे रहे हैं, वो आपकी कैसे नहीं बनेगी, मैं मान ही नहीं सकती। But give it a time, relationship को टाइम दें। मेरे घर कुछ आज गेस्ट आ रहे थे तो उनके लिए मैंने मज़ेदार सा बटर चिकन प्रिपेयर किया था, साथ में कीमा आलू प्रिपेयर किया था और कबाब को फ्राई कर पे करके उस पर इस तरह से अनियन को सौते करके, जो कि पिछले क्लिप में आपने देखा है, मैंने अनियन रिंग्स लिए थे बारीक कटे हुए, उसमें मैंने जो है रेड पेपर पाउडर डाला, कुटी हुई लाल मिर्चें डाली हैं, थोड़ा सा विनेगर और साथ में चिली गार्लिक सॉस डाल के उसको सौते कर लिया था। हल्की सी जब वो सौते हो गई थी तो मैंने इस तरह से कबाब फ्राई किए हुए थे, उनके ऊपर उसको डाल के जो है हल्का सा दम दे लिया था। यहाँ पे मेरी तमाम चीज़ें डिश इस प्रिपेयर हो चुकी थी, मैं सर्व कर रही हूँ। आपसे मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। Until next time take care, अल्लाह हाफिज़।